नमस्ते दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ आलू से बनी हुई ऐसी रेसिपी जिसे खाकर गारंटी है आपको मज़ा आ जाएगा। आलू से भी इतनी ज़्यादा टेस्टी रेसिपी बन सकती है, आपने सोचा भी नहीं होगा। यहाँ मैंने लिया है छोटे वाले आलू, अभी नए आलू आ रहे हैं मार्केट में, तो मैंने इनको ना एक सीटी लगा के उबाल लिया है और इन्हें छील लिया है। बहुत ज़्यादा छोटे आलू हों तो आप उबालिएगा नहीं, आप डायरेक्ट फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ मैं डीप फ्राई कर रही हूँ। फ्राई करते टाइम थोड़ा सा सॉल्ट डाल दिया है ताकि आलू में अच्छा नमकीन टेस्ट आ जाए। अगर आप चाहें तो इसे शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। तो ये देखिए अच्छा सुनहरा कलर आ गया है। इस तरीके से हम सारे आलू फ्राई कर लेंगे। उसी कढ़ाई में ना सिर्फ एक चम्मच ऑयल छोड़ के बाकी ऑयल निकाल लिया है। यहाँ थोड़ा सा खड़ा मसाला लिया है, जीरा है, दो लौंग, दो छोटी इलायची, चार पांच काली मिर्च के दाने। जैसे ये चटक जाएंगे दो प्याज डालेंगे स्लाइस कट किए हुए, थोड़ी सी लहसुन डाली है, एक टुकड़ा अदरक डाला है। इसे हल्का सा सॉफ्ट होने तक या हल्का सा ना इस तरीके का सुनहरा कलर आने तक हम भून लेंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो हरी मिर्चें, दो टमाटर हैं बड़े साइज़ के। अब टमाटर के सॉफ्ट होने तक हमें पकाना है। आप चाहे तो ऐसे खुला पका लें, मैं इसे ढककर पका रही हूँ ताकि अच्छे से ही जल्दी सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए टमाटर हमारा बढ़िया सॉफ्ट और मशी हो गया है। बस गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के बाद ना इसे एकदम स्मूथ पेस्ट बना करके हम इसको रेडी कर लेंगे। तो चलिए इसे हम ठंडा होने रखते हैं, तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ मैंने आधी कटोरी दही लिया है। ध्यान रखिए दही जो आप इस्तेमाल करेंगे एकदम ताज़ा हो, खट्टा दही आपको नहीं लेना है। इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच घर की मलाई। आप मलाई की जगह यहाँ पर फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं, मैंने मलाई यूज़ की है। मसालों में धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, बहुत थोड़ा सा हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैं डाल रही हूँ यहाँ पे किचन किंग मसाला। बाकी मसाले मैंने थोड़े थोड़े रखे हैं क्योंकि किचन किंग मसाला से अच्छा फ्लेवर इसमें आ जाता है। थोड़ा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और अब मेन इंग्रेडिएंट है इसका सौंफ का पाउडर। तो आधी छोटी चम्मच सौंफ का पाउडर, ये आपको बिल्कुल स्किप नहीं करना है क्योंकि इसी से ही मेन टेस्ट आएगा। अच्छे से मिक्स कर लिया है, इसे एक तरफ रखते हैं। अब उसी कढ़ाई में ना मैंने एक बड़ा चम्मच ऑयल ले लिया है। इसमें डाल देंगे एक तेज पत्ता और जो पेस्ट हमने बनाया है प्याज टमाटर वाला ना भून करके, इसे हमें अच्छे से भून लेना है जब तक कि ना वापस से ये जो ऑयल आपको अलग अलग दिख रहा है ना इसमें एकदम से अच्छे से मिक्स हो जाएगा और ना ये छींटे उठना बंद हो जाएंगे और ये ऑटोमेटिक जो है ना ये अच्छे से ना तेल छोड़ना शुरू कर देगा। ये देखिए अच्छे से ये भुन गया है। अब जो दही और मसालों का पेस्ट बनाया है वो डाल देंगे और इसे लगातार हम चलाते रहेंगे जब तक कि इसमें ना उबाल ना आने लगे, क्योंकि नहीं तो जो दही है ना वो फट जाएगा। जैसे इसमें बबलिंग होने लगेगी गैस का फ्लेम हम धीमा कर देंगे और इसे ना ढककर पकाएंगे क्योंकि दही है तो काफ़ी छींटे उठेंगे। तो ढककर दो तीन मिनट पका लीजिएगा जब तक ऊपर से इस तरीके से ना जो ऑयल है वो ऊज आउट ना होने लगे। ये देखिए बढ़िया से जाली बन रही है, तेल निकल आया है। अच्छे से इसको मिक्स करके इसमें हमने जो फ्राई किया हुआ आलू रखा है ना वो डाल देंगे।
और फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी बनने में वैसे तो बहुत बहुत इजी है, अवेलेबल इंग्रेडिएंट्स हैं, इजीली आप बना सकते हैं, बट इसका जो टेस्ट है ना एकदम रॉयल आएगा। मतलब आप इमेजिन नहीं करेंगे कि आलू से भी इतना टेस्टी रेसिपी बन सकती है। तो थोड़ा सा पानी डाल दिया है, जैसे आपको ग्रेवी रखनी हो, कसूरी मेथी डाल दी है, गरम मसाला डाल दिया है। और अभी तक ना मैंने इसमें नमक नहीं डाला, आपने ध्यान दिया होगा शुरू से अभी तक हमने नमक नहीं डाला है, तो इस स्टेज पर आप नमक डाल दीजिएगा। तो स्वाद के अनुसार हमने नमक डाल दिया, अच्छे से मिक्स करके ढककर इसको दम पे पकाएंगे तकरीबन 10 से 12 मिनट, ताकि पूरा जो फ्लेवर्स है ना वो हमारे अच्छे से आलू में आ जाएं। और ये देखिए कितना अच्छे से ऊपर से तेल निकल आया है, बहुत ही बढ़िया इसमें से खुशबू आ रही है और मेरा पूरा घर ना खुशबू से महक गया है। ये देखिए, देखकर ही लग रहा है ना बहुत टेस्टी बनी होगी। बस लास्ट में डालें हरा धनिया और गैस हम बंद कर देंगे। और ये देखिए इतनी लटपटी, इतनी टेस्टी है, मतलब मेरे घर में तो हम लोग इसको मेरे स्टाइल में बना हुआ दम आलू कहते हैं, क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग होता है। आप इस रेसिपी को क्या नाम देना चाहेंगे मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी। आप रोटी, पूड़ी, पराठा, राइस किसी के साथ भी इसको खा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। जल्दी ही मिलेंगे एक नई और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ।